Welcome to the channel everyone, I am really happy and excited to see your beautiful faces again. So आज का जो वीडियो होने वाला है वो होने वाला है मेरे गियर के रिगार्डिंग, मेरा camera gear, मेरा इक्विपमेंट और मेरा सब कुछ बेसिकली। सो मेरे फ्रेंड सर्कल में काफ़ी लोग हैं, काफ़ी लोग हैं एंड दे वर लाइक भाई photography हुए अमीर लोगों की चीज़ है, लेकिन टू बी ऑनेस्ट ये बिल्कुल भी बात नहीं है। इसको यहाँ पे रहने दो। सो, सबसे पहले अपन जाएंगे camera bag से। camera bag मेरे पास अमेज़न बेसिक्स का कोई तो भी बहुत पुराना वाला पड़ा है, मैं दिखाता हूँ एक सेकंड। कोई तो भी छींका है यहाँ पे बहुत ज़ोर से। सो, ये है मेरा camera bag, ये है वो फेमस लॉकेट। अब मैं एक सेकंड रुकना। बेसिकली इसमें मैं रखता क्या क्या हूँ, नॉर्मली जो मैं अपना camera स्टोर करता हूँ वो जाता है यहाँ पे, वो यहाँ पे ऐसे एक बड़ा वाला लेंस यहाँ पे जाता है 55 टू 250 वाला, 255 में भी पचपन ढाई सौ ये वाला पचपन ढाई सौ वाला, सो वो जाता है यहाँ पे। 18 टू 55 जाता है यहाँ पे किट लेंस, ये भी किट लेंस है। इसके बाद ये मेरा केबल जिससे मैं अपनी डाटा ट्रांसफ़र करता हूँ पूरा का पूरा, वो भी यहीं पे रहता है बेसिकली अंदर दबा हुआ। ये है कैनन का चार्जर, वो भी यहाँ पे रहता है मेरा। अब मैंने ये लेंस हुड लिया था एक टाइम पे, अब ये लेंस हुड का प्रॉब्लम दिक्कत ये हो गई कि ये मैंने थ्रेड वाला ले लिया, लॉक वाले की जगह मैंने थ्रेड वाला ले लिया, तो मैं उसको यूज़ ही नहीं करता। अपना ये बोया का माइक जिसे भी मैं एक टाइम पे लिया था मैंने, अब उसे भी यूज़ नहीं करता मैं। तो ये है मेरा लेंस बॉल, इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो आएगा कभी ना कभी। और ये मेरे दोनों फ़िल्टर, यूवी फ़िल्टर मैं कभी यूज़ नहीं करता, यूवी फ़िल्टर को बंद कर दिया मैंने मैंने सो वो मेरे पड़े रहते हैं वहीं पे। अब उसके बाद मेरा ये आता है 18 to 55 lens. To be honest beginning के लिए, बिगिनर्स के लिए काफ़ी ठीक ठाक क्वालिटी का लेंस है, मुझे ये पसंद आया। मैंने काफ़ी दिन इसके साथ, इसके साथ शूट किया, लेकिन मेरा काफ़ी कम फ़ोटो है जो मेरे इसके साथ है अभी, क्योंकि वो टाइम पे मैं थोड़ा नया था, तो बेसिकली इसके फ़ोटो कुछ ज़्यादा काम नहीं आए मेरे। अब ये है आ, मेरा 55 टू 250 एम एम का कैनन का ओरिजिनल का किट ले, किट लेंस ही है ये। ये एस टी एम मोटर के साथ आता है। दोनों बेसिकली मेरे एस टी एम नहीं sorry I S two let me check हाँ I S to के साथ I S to के मोटर के साथ आता है। बेसिकली बहुत ज़्यादा आवाज़ करते हैं ये फोकस के टाइम पे और थोड़े से स्लो है बेसिकली। अब इसकी बात ये थी कि मैंने इसको पता नहीं है मुझे कब मैंने इसको 135 के नीचे कभी यूज़ किया है, तो मुझे लिटरली पता नहीं है क्योंकि मेरे पास इससे मेरे पास ये दो ही लेंस थे बहुत दिन जब मैंने photography स्टार्ट की थी और क्लाइंट वर्क भी मैं जब करता था मेरे पास ये दो ही लेंस थे। मैंने बहुत ज़्यादा टाइम तक ये दोनों लेंस को यूज़ किया है। तो मुझे बोके बहुत पहले से पसंद है। तो मैं बेसिकली रुक जाओ एक सेकंड। तो बेसिकली मैं ये बोल रहा था कि ना इससे बोके आता है क्योंकि इसका अपर्चर भी अकॉर्डिंग टू मैं सबसे छोटा अपर्चर इसका फोर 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 है, फोर अपर्चर है इसका। अब इसका है one point eight, one point eight से बोका कमाल का बोका आता है। अब इससे तो मुझे बोका मिल नहीं रहा था, लेकिन मैं क्या करता था बोके के लिए, जैसे कि मैं एक जस्ट लेट सपोज़ कि मैं रिंग शूट कर रहा हूँ, लेट सपोज़ इसको पूरा 255 पे लेके जाने का, पूरा 255। अब बेसिकली ये हो गया सब्जेक्ट, लेट सपोज़ ये यहाँ से ऐसे दूर से शूट करने का इसको, और जो पीछे वाली लाइट थी वो ऑटोमेटिकली बोके बन जाती थी। अब इसके ऊपर एक रीज़न है, वो रीज़न मैं कभी बाद वाली वीडियो में बताऊंगा कौन से। अभी हंड्रेड डे चैलेंज का डे नंबर फोर्टीन ही चल रहा है, अभी एटी सिक्स वीडियो कंटिन्यू आएंगे, उसमें मैं कभी बता दूंगा कि कैसे काम करता है एंड ऑल। अब ये है मेरा camera, कैनन का one of the cheapest lens है, one of the cheapest camera है, E O S thirteen hundred D, beginner के लिए लिया था मैंने। और तुम बोलोगे कि क्लाइंट जॉब मैंने इससे किया है, मैंने इससे कैसे किया है। सो बेसिकली मैंने क्लाइंट जॉब इससे किया भी है थोड़ा सा और नहीं भी किया है। अब नहीं किया है इसलिए कि ये बेसिकली बहुत ही ज़्यादा चीप camera है और मुझे पसंद नहीं ही नहीं है। ऑल्दो क्लाइंट को रिज़ल्ट से मतलब रहता है, लेकिन नहीं, मैं नहीं करता वो। सो मुझे नहीं पसंद है इससे शूट करना क्लाइंट का जॉब। लेकिन मेरे पास मार्क वन था अपना एम फिफ्टी का, और वो मेरे से गुम गया बेसिकली। एक सेकंड, ये शुरू ही था, मुझे ये चीज़ पता नहीं थी। वो रुक जाओ थोड़ा सा, इसको अपन मैनुअल फोकस पे डालते हैं। अब इसका बोके देखना तुम लोग, ये जो इस तरह के का कैमरा में बोके आ रहा है, वो उस क्वालिटी का बोके अपने को वो वाले लेंस से नहीं मिलता था। और उसी के लिए मैं कुछ अपने जुगाड़ लगाता था बेसिकली। सो ये है इसका कैनन का अपना फिफ्टी एम एम फिफ्टी का ही हाँ निफ्टी फिफ्टी वाला lens fifty M M F one point eight वाला। ये मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ फ़िलहाल के डे में। तो मैं ये बोल रहा था कि मेरे पास था अपना, क्या बोलेंगे उसे, कैनन का मार्क फिफ्टी एम फिफ्टी है मार्क फिफ्टी नहीं एम फिफ्टी वो मेरे एक शूट में मेरे से गुम गया। अब उसकी स्टोरी भी मैं कभी और बताऊंगा। उसके बाद मैंने उससे काफ़ी काफ़ी क्या, मैंने उससे काफ़ी ज़्यादा ही कम काम किया था। बेसिकली वो मेरे वन ऑफ़ द पहले पहले बिगिन बिगिनिंग नहीं बोलेंगे उसे, मेरे पहले पहले शुरुआती के दिनों में ही वो मुझसे गुम गया। अब गुम गया तो गुम गया, ठीक है, कोई ना। उसके बाद मैंने एक लिया था अपना गोडॉक्स का S L sixty W flash light continuous video light के लिए, वो मेरे से गिर गया, मैंने उसे गिरा दिया, बेसिकली वो भी चला गया मेरा। और उसके बाद ये जो निफ्टी फिफ्टी कैनन का ओरिजिनल लेंस था, ये भी ओरिजिनल है बाय द वे, वो वाला भी मैंने गिरा दिया, वो भी फूट गया, उसका ग्लास ही टूट गया, वो रिपेयर के बियॉन्ड हो गया था। तो ऐसे है ये। फिर मैंने उसके बाद ये वाला लिया, नया वाला, काफ़ी दिन रुकने के बाद, दूसरा फिफ्टी एम एम का निफ्टी फिफ्टी वाला, निफ्टी फिफ्टी क्या बोल रहा हूँ मैं, ये निफ्टी फिफ्टी ही है और फिफ्टी एम एम का वन पॉइंट एट वाला लेंस है। मैं इसको कभी वन पॉइंट एट पे रखता हूँ, कभी यूज़ करता हूँ, या फिर कभी टू या फिर टू टू या फिर टू एट पे। सो ये हो गया, यानी कि जो लोग भी बोलते हैं, और मैं क्लाइंट वर्क करता हूँ, मैं मेरा रहना तो निकाल लेता हूँ आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैंने इस पर काफ़ी ज़्यादा क्लाइंट वर्क किया, क्लाइंट वर्क किया। अब करने के लिए लोग तो मोबाइल से भी कर लेते हैं, लेकिन मुझे मोबाइल से करना नहीं आता। मैं मानता हूँ, मैं मोबाइल फ़ोटोग्राफ़र को भी फ़ोटोग्राफ़र मानता हूँ, लेकिन मुझे पर्सनली करना नहीं आता। सो यही था आज का वीडियो। तुम लोगों को बिल्कुल भी कोई हायर क्वालिटी का प्रोफेशनल कैमरा ये वो वो नहीं चाहिए। अगर तुम्हारा काम अच्छा है और तुम जुगाड़ लगा सकते हो या आवाज़ है तो तुम्हें काम मिलता रहेगा। यही था। सो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अब इसके रिगार्डिंग एक और वीडियो आएगा, और वो वीडियो में तीन वीडियो आएंगे बेसिकली, तीन ही दो आएंगे। एक मैंने अपना कैसा कैमरा घुमाया, दूसरा मैंने कैसा लेंस फोड़ा, और तीसरा मैंने खुद का फ्लैश लाइट को कैसा तोड़ा। तो ये तीन वीडियो आएंगे, इनके लिए थोड़ा सा एक्साइटेड रहना क्योंकि स्टोरी भी कुछ उसी तरह की है। सो बहुत बहुत शुक्रिया गाइस, मैं मिलता हूँ तुम लोगों को अगली वाली वीडियो में। तब तक के लिए have a great day, see you soon, bye.